हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोग को उर्दू की दूसरी जमात सबक थ्री में दिए गए अल्फाज, सही अल्फाज और गलत अल्फाज के को बताऊंगी। सबक थ्री लोमड़ी और बकरा मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, इसके अल्फाज के माना भी बता चुकी हूँ और सवालों के जवाबात भी बता चुकी हूँ। अब हम देखेंगे सही लफ्ज़ के सामने सही और गलत लफ्ज़ के सामने गलत का निशान लगाएं। जंगल सही, भूख सही, तलाश गलत, लोमड़ी सही, प्यास गलत, पानी सही, छलांग सही, चाल सही। अब हम देखेंगे दिए गए अल्फाज से जुमले बनाएं। यहाँ अल्फाज दिए गए हैं, इसे जुमला बनाना है। लोमड़ी, लोमड़ी चालाक थी। जंगल, जंगल घना है। बकरा, बकरा लोमड़ी की चालों में फंस गए गई। वक्त, हमें वक्त की कदर करनी चाहिए। कुआं, कुएं का पानी बहुत ठंडा और मीठा है। अब हम दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, सही जुमले के सामने सही और गलत जुमले के सामने गलत का निशान लगाएं। इससे ऊपर हमने देखा था कि सही अल्फाज के सामने सही और गलत अल्फाज के सामने गलत का निशान लगाएं। और यहाँ है जुमले, सही जुमले के सामने सही का निशान लगाना है और गलत जुमले के सामने में गलत का निशान लगाना है। एक हिरन भूख से परेशान जंगल में घूम रहा था। गलत, क्योंकि हिरन तो नहीं घूम रहा था, लोमड़ी घूम रही थी, इसलिए ये जुमला गलत होगा। लोमड़ी चलते चलते अचानक कुएं में गिर गई। सही।
बकरे ने कुएँ में छलांग झाँक कर, बकरे ने कुएँ में झाँक कर एक खरगोश को देखा, गलत। बकरे ने जैसे ही कुएँ में झांका, उसने वहाँ लोमड़ी को देखा था, तो ये जुमला गलत। लोमड़ी की मीठी मीठी बातें सुनकर बकरा कुएँ में कूद गया, सही। लोमड़ी अपनी मीठी बातों से बकरा को अपने जाल में फंसा लिया। इस कुएँ का पानी ठंडा और मीठा है, इसलिए ये जुमला सही होगा। अब यहाँ है तस्वीर देखकर इन जानवरों के नाम लिखे। यहाँ तस्वीर दिए दिया है, इन सब जानवरों का नाम लिखना है। ये हम देख सकते हैं, ये शेर है, ये घोड़ा, ये गाय। सबको अपने नोटबुक पे नोट कर लेना और अच्छे से सबको याद कर लेना। आप बुक अगर खरीद चुके हो तो बुक में सबको अच्छे से लिख लेना। खुदा हाफिज़।